Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं शेयर करूंगी एक इजी चिकन करी की रेसिपी। इसको मैं आलू के साथ बनाती हूँ। ये बहुत ही टेस्टी बनता है और इसमें मैंने प्याज, टमाटर किसी भी चीज़ को पीस के नहीं डाला है। जो भी बैचलर्स और बिगिनर्स हैं, वो इजीली इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आता है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस चिकन करी को बनाने के लिए मैंने इधर 500 ग्राम चिकन लिया है। मैंने सिर्फ ड्रम स्टिक लिया है, आप करी कट पीसेस भी ले सकते हैं। तो इसको मैंने थोड़ा सा चीरा लगा लिया है ताकि जो मैरिनेशन है वो अंदर तक जाए और चिकन खाने में टेस्टी लगे। इधर मैंने एक टेबल स्पून डाल दिया है अदरक लहसुन का पेस्ट, धनिया पाउडर डाला है वन टीस्पून, जीरा पाउडर भी वन वन टीस्पून और काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर वन टीस्पून और हल्दी पाउडर डालेंगे हाफ़ टी स्पून, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। ये नॉर्मल लाल मिर्च पाउडर है, ये डालेंगे हाफ़ टी स्पून। ये तीखा अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और इधर मैंने दही लिया है टू टेबल स्पून के करीब। दही में पानी ना हो, दही थोड़ा गाढ़ा हो तो अच्छा है। अभी सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इधर मैं डालूँगी वन टेबल स्पून सरसों का तेल। अगर सरसों का तेल नहीं है तो आप नॉर्मल कुकिंग ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मस्टर्ड ऑयल से ये चिकन करी बहुत टेस्टी बनता है। तो अभी सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और जो कट्स मैंने लगाया है उसमें भी अच्छे से मसाला जो है वो रब कर देंगे ताकि अंदर तक जो मसाले का टेस्ट है वो चला जाए। अभी इसको आप ओवरनाइट के लिए भी मैरिनेट करके रख सकते हैं। मैं सिर्फ इसको एक घंटे के लिए मैरिनेट कर लूँगी। तो अभी इसको ढक के छोड़ देंगे एक घंटे के लिए। इधर मैंने कढ़ाई में फिर से सरसों का तेल डालूँगी। मैंने इधर चार पाँच चम्मच तेल यूज़ किया है। आपके पास अगर मस्टर्ड ऑयल नहीं है, आप नॉर्मल कुकिंग ऑयल डाल सकते हैं। अभी मैंने इधर बड़े बड़े टुकड़ों में आलू काट के रखा है। अभी आलू को फ्राई कर लेंगे। आलू को आप बिना फ्राई करके भी ये रेसिपी बना सकते हैं, लेकिन फ्राई करके करेंगे तो अच्छा होगा टेस्ट। तो इसमें मैंने बिल्कुल थोड़ा सा हल्दी और नमक डाल दिया है ताकि आलू का जो कलर है वो अच्छा आए। अभी फ्लेम को मीडियम करके आलू को फ्राई कर लेंगे। देखिए आलू फ्राई हो चुका है, अभी आलू को निकाल लेते हैं।
अभी इसी ऑयल में मैं डालूँगी एक टुकड़ा दालचीनी और एक छोटी इलायची और एक तेज़पत्ता को मैंने तोड़कर डाल दिया है। अभी इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज मैंने एक बड़ा सा इसका प्याज लिया है, करीब आधा कप प्याज इसमें डालूँगी मैं। और इधर मैंने चार पांच लौंग डाल दिया है। लौंग को डायरेक्ट तेल में ना डालें क्योंकि ये बहुत फटता है, तो बाद में ऐड कर रही हूँ लौंग। अभी प्याज को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देखिए प्याज जो है अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसी स्टेज में अभी इसमें चिकन ऐड कर देंगे। चिकन को आप जितना देर तक मैरिनेट करके रखेंगे उतना ही अच्छा है। आप रात में मैरिनेट करके रख सकते हैं फ्रिज में। चिकन का जो मसाला था उसे भी डाल देंगे। अभी इधर डाल दूँगी एक मीडियम साइज़ के टमाटर को काट के। टमाटर बहुत ज़्यादा ना ऐड करें क्योंकि इसमें दही भी पड़ा है, तो बहुत ज़्यादा टमाटर डालने से खट्टा हो जाएगा बहुत। तो अभी सारे चीज़ों को अच्छे से भूनेंगे। तो देखिए ये जो है इसको मैंने पाँच छः मिनट के लिए भून लिया है। अभी इसको ढक के पकाएंगे। इसमें कोई पानी नहीं ऐड करेंगे। लो मीडियम फ्लेम पे इसको ढक के कुक करेंगे और बीच-बीच में इसको खोल के इस तरीके से चला लेंगे। चिकन जब फोर्टी परसेंट कुक हो जाए तभी इसमें आलू ऐड कर देंगे क्योंकि आलू जो है वो बहुत जल्दी गल जाता है। तो इसमें स्वाद अनुसार मैंने नमक भी डाल दिया है। अभी इसको फिर से मिला लेंगे और फिर से इसको ढक के कुक करेंगे। पाँच सात मिनट बाद बाद इसको खोल के ज़रूर चेक करें ताकि पानी जो है वो सूख तो नहीं गया है। अगर सूख जाता है तो पानी ऐड करना पड़ेगा। अभी मैंने इसको खोल लिया है। तो चिकन जो है अभी एट्टी परसेंट ऑलमोस्ट कुक हो चुका है। इस तरीके से चिकन को अगर बनाएं तो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। और पानी अभी ऐड करूँगी। पानी को मैंने पहले से ही बॉयल कर लिया है और इसमें ज़रूर गर्म पानी ही ऐड करें। गर्म पानी ऐड करने से ये जो ग्रेवी है तुरंत उबलने लगेगा, तो कुकिंग प्रोसेस जो है वो भी फास्ट हो जाएगा और खाने में भी टेस्टी होगा। देखिए इसमें उबाल आ चुका है। दो, दो, दो हरी मिर्ची मैंने स्लिट करके डाल दिया है। अभी इसको ढक के और पकाएंगे क्योंकि एट्टी परसेंट कुक हो चुका है, तो हंड्रेड परसेंट कुक करना है।
तो देखिए, ये जो चिकन है, ये अच्छे से बॉयल हो चुका है, आलू भी गल चुका है। तो ये ऑलमोस्ट रेडी है अभी। इधर मैंने हाफ़ टी स्पून के करीब गरम मसाला पाउडर डाल दिया है। अभी इसको दो तीन मिनट के ढक लिए ढक के रखेंगे। आप चाहे तो इसमें हरा धनिया काट कर डाल सकते हैं। दो तीन मिनट के बाद ये सर्व करने के लिए रेडी हो चुका है। आप इसको रोटी के साथ या फिर राइस के साथ गर्मा गर्म सर्व करें, बहुत ही अच्छा लगेगा। ये रेसिपी अगर आपको पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ। Thank you.